नमस्कार प्यारे साथियों, देखिए बीएसटीसी 2023 का एग्जाम अपने 28 अगस्त को संपन्न हो गया है, आज संपन्न हो गया है। तो देखिए राजस्थान जीके की हमने आंसर की अलग से देख लिए हैं। इस वीडियो में हम हिंदी व्याकरण के आंसर की देखने वाले हैं। और देखिए ये जो क्वेश्चन मैं इस वीडियो में बता रहा हूँ आपको, ये अनुमान पर आधारित है। जो अपने एग्जाम देने वाले अभ्यर्थी हैं उन्होंने बताए हैं, वही क्वेश्चन उस आधार पर मैं ये लेके आया हूँ। तो देखिए इसके अलावा भी अगर कोई क्वेश्चन है आपको पता है तो आप कमेंट करके भी बता सकते हैं कि ये क्वेश्चन हिंदी व्याकरण में पूछा गया था या फिर ये क्वेश्चन नहीं पूछा गया था। जो जो बच्चों ने बताए हैं वही क्वेश्चन मैं इस वीडियो में लेके आया हूँ और उनकी आपको ये आंसर बता रहा हूँ। तो देखिए क्वेश्चन फर्स्ट अपने क्या है, जंगल में लगने वाली आग के लिए अपने वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या है। जंगल में लगने वाली आग के लिए वाक्यांश के लिए एक शब्द अपने दावा नल का यूज किया जाता है और कहीं कहीं अपने दावाग्नि भी लिखा हुआ मिलता है। तो आपके ऑप्शन में जो भी था वो सही हो जाएगा अपने दावा नल या फिर दावाग्नि। जैसे देखिए समुद्र में लगने वाली आग अपने इसको कहते हैं बड़वाग्नि, बड़वाग्नि। पेट में लगने वाली आग जो अपने उसको जठराग्नि बोलते हैं, जठराग्नि। ये हमने अच्छे से देखा था ये सभी। तो ये आपके क्वेश्चन आ गया है दावा नल या दावाग्नि अपने जंगल में लगने वाली आग है। गवैया में प्रत्यय क्या है अपने, अय्या प्रत्यय है अपने, ये भी अच्छे से देखा था हमने। संवाद में देखिए कोई कोई बता रहा है अपने संवाद में उपसर्ग पूछा गया है और कोई बोल रहे हैं अपने संवाद, संवाद में संधि पूछी गई है। तो दोनों ही बात आप ध्यान रखें, संवाद में अपने सम उपसर्ग हैं और अगर संधि पूछी गई है तो उसमें व्यंजन संधि हो जाएगा। सम धनवाद इसका संधि विच्छेद हो जाएगा तो अपने इसमें व्यंजन संधि हो जाएगी। तरंग और तुरंग का शब्द युग्म का अर्थ क्या हो जाएगा अपने तरंग और तुरंग। देखिए तरंग का मतलब होता है अपने लहर और तुरंग का मतलब होता है घोड़ा, इस शब्द युग्म का अर्थ है अपने। आदि और आदि शब्द युग्म का अर्थ क्या हो जाएगा अपने आदि और आदि। देखिए पहले वाले आदि का मतलब क्या है इसमें बड़ी छोटी ई की मात्रा, ये इस वाले आदि में, इसका मतलब होता है अपने आरंभ, आरंभ और दूसरे वाले आदि का मतलब क्या होता है अपने आदि, आदि का मतलब क्या होता है अपने अभ्यस्त होता है। अभ्यस्त मतलब एक तरह से किसी भी चीज का आदि, जैसे धूम्रपान करने का आदि है, शराब पीने का आदि है, पढ़ाई का आदि है, इस प्रकार हम यूज करते हैं। तो आरंभ और अभ्यस्त हो जाएगा, या फिर कहीं कहीं प्रारंभ व आदत भी लिखा हुआ मिलता है। आदि का मतलब अपना प्रारंभ है और इस आदि का मतलब अपना आदत है। ये मुहावरा किस भाषा का शब्द है अपने मुहावरा, ये जो मुहावरा है हम करते हैं मुहावरा, मुहावरा ये किस भाषा का शब्द है अपने अरबी भाषा का शब्द है। विषाद का विलोम शब्द क्या हो जाएगा, देखिए ऑप्शन मेरे को पता नहीं है, बस बच्चों ने बच्चों ने जो क्वेश्चन बताए हैं उसी के आधार पर मैं आपको बता रहा हूँ। विषाद का मतलब होता है एक तरह से दुख, तो विषाद का उल्टा क्या हो जाएगा अपने आह्लाद हो जाएगा। विषाद का एकदम शुद्ध विलोम शब्द क्या होता है अपने आह्लाद होता है। इसके अलावा कहीं कहीं हर्ष, खुशी ऐसा भी लिखा हुआ मिलता है।
संपन्न का विलोम शब्द क्या हो जाएगा? अपना विपन्न हो जाएगा, विपन्न। अंधे के आगे रोना, इस मुहावरे का अर्थ क्या हो जाएगा? अपने अंधे के आगे रोना, यानी कि असहाय व्यक्ति से सहायता मांगना, यह हो जाएगा अपने अंधे के आगे रोना, या फिर ऐसे व्यक्ति को दुख सुनाना जो कुछ भी नहीं कर सकता है, यानी कि कोई भी आपकी सहायता नहीं कर सकता है, कुछ भी आपकी सहायता नहीं कर सकता है, अंधे के आगे रोना, असहाय व्यक्ति से सहायता मांगना। रचना के आधार पर वाक्य कितने प्रकार के होते हैं? काफी काफी बार मैंने आपको ये करवाया है। तीन प्रकार के होते हैं रचना के आधार पर, और अर्थ के आधार पर अपने आठ प्रकार के होते हैं। लेकिन रचना के आधार पर अपने सरल वाक्य होता है, संयुक्त वाक्य होता है, मिश्र वाक्य होता है, तीन प्रकार। स्वच्छ में कौन सी संधि अपने? स्वच्छ का संधि विच्छेद अगर करें तो सुधन अच्छ इसका संधि विच्छेद होता है, और ये अपने यण संधि का उदाहरण है, यण स्वर संधि का उदाहरण है अपने। पुस्तकालय में कौन सी संधि है अपने? पुस्तकालय, विद्यालय, इस प्रकार काफी शब्द हमने देखे थे। तो देखिए पुस्तक इसमें मूल शब्द है और आलय इसमें आगे जुड़ा है, यानी कि पुस्तक धन आलय पुस्तकालय, इसमें दीर्घ संधि है अपने, दीर्घ संधि का उदाहरण है ये। नकटा शब्द में कौन सा समास है? देखिए नकटा में अगर ऑप्शन आपके बहुव्रीहि समास और तत्पुरुष समास दोनों अगर दे रखा होगा तो आपके बहुव्रीहि समास एकदम करेक्ट आंसर होगा। अगर बहुव्रीहि समास ऑप्शन में नहीं होगा तो आपके नए तत्पुरुष समास हो जाएगा। क्योंकि देखिए नकटा में अगर कि, आ, किसी व्यक्ति विशेष के बारे में अगर बात करें कि जिसका नाक कटा हुआ है उसको बोलते हैं नकटा, तो देखिए अपने बहुव्रीहि समास का उदाहरण हो जाएगा। और अगर ये ऑप्शन में नहीं होगा तो न इसमें क्या है, उपसर्ग है, तो न उपसर्ग के हिसाब से अगर देखें तो नए तत्पुरुष हो जाएगा ये अपने। लंबोदर में देखिए अधिकतर तो अपने लंबोदर में क्या होता है, समास पूछा जाता है, लेकिन जैसा कि बच्चे बता रहे हैं कि लंबोदर में इस बार क्या है, अपने संधि पूछी गई है, तो भी आप ध्यान रखें इसमें संधि कौन सी अपने गुण संधि है, और संधि विच्छेद कौन सा है इसमें, लंबा धन उदर लंबोदर गुण संधि है। और समास कौन सा है इसमें, बहुव्रीहि समास है। लंबोदर का मतलब क्या है अपने, गणेश भगवान के लिए बात हो रही है अपने श्री गणेश के लिए। अगला प्रश्न है देखिए, कोई कोई बोल रहे हैं अपने कमल के पर्यायवाची पूछे हैं, कोई बोल रहे हैं घोड़े के, तो दोनों मैंने इसमें शामिल कर लिए हैं। कमल के पर्यायवाची कौन कौन से होते हैं? पंकज, तोयज, अब्ज, अंबुज, अरविंद, राजीव, पुंडरीक, शतदल, इनमें जो भी आपके ऑप्शन में होगा वो सही हो जाएगा। और घोड़े के पर्यायवाची क्या होते हैं अपने? सबसे अधिक बार पूछा गया अपने सेंधव, तुरंग, हय, वाजी, गोटक, ये सभी अपने घोड़े के पर्यायवाची शब्द हैं। अगला प्रश्न है, पौ बारह होना, पौ बारह होना इस मुहावरे का अर्थ क्या है अपने? पौ बारह होना मुहावरे का अर्थ हो जाएगा अपने चारों ओर से धन वर्षा होना, फिर लाभ होना, पौ बारह होना। नीति के विरुद्ध काम करना, उसको बोलते हैं वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या है अपने? अनैतिक। नीति के विरुद्ध यानी कि जो अवैध काम करते हैं उसको बोलते हैं अपने अनैतिक या फिर अवैध। बालू से तेल निकालना, इस मुहावरे का क्या अर्थ हो जाएगा? यानी कि जो कठिन काम है उसको करना, ऐसा कार्य जो असंभव है या फिर कठिन है उसके लिए बोलते हैं अपने बालू से तेल निकालना।
क्वेश्चन बीस है। देखिए, एक क्वेश्चन आपके पूछा गया था, द्वंद्व समास का कौन सा उदाहरण नहीं है? उसमें ऑप्शन कौन कौन से थे? घर घर था, लाभ हानि, रोग निरोग माता पिता। तो इन चारों में अगर बात करें तो द्वंद्व समास अपने लाभ हानि में है, रोग निरोग में है माता पिता में लेकिन घर घर में अगर बात करें तो ये अपने अव्ययी भाव समास का उदाहरण है, अव्ययी भाव समास का उदाहरण है। तो अपने द्वंद्व समास किसमें नहीं है? अपने घर घर में नहीं है, आप ध्यान रखें। पवन में संधि कौन सी है? पवन शब्द में अयादि संधि है और पो धन अन इसका संधि विच्छेद हो जाएगा। पवन में अपने अयादि संधि है। और देखिए कुछ क्वेश्चन आपके शब्द शुद्धि से पूछे गए थे, शब्द शुद्धि के। तो देखिए उसमें कुछ शब्द ये दे रखे हैं, हो सकता है अलग अलग क्वेश्चन में पूछे गए या फिर एक ही क्वेश्चन में पूछे गए हो, तो आप इनका ध्यान रखें। ये शुद्ध शब्द में जो स्क्रीन पर लिख के लाया हूँ, ये ये शुद्ध शब्द है, इनको इस प्रकार लिखते हैं अपने। श्रीमती इस प्रकार लिखते हैं, श्री में इसमें बड़ी मात्रा आती है और मती ती में भी ये बड़ी मात्रा आती है। श्रृंगार इस प्रकार लिखते हैं, श्रृंगार में अपने ये दो इस प्रकार नहीं लिखता, अपने एक ही लगता है इसे, श्रृंगार इस प्रकार लिखते हैं। अभयारण्य, अभ्यारण्य नहीं होता है, इसमें ब पूरा आता है, अभयारण्य इस प्रकार लिखते हैं, अभयारण्य। निरोग में अपने नी की मात्रा छोटी नहीं आती है, नी की मात्रा क्या आती है, बड़ी आती है, ये सही है। और आशीर्वाद, आशीर्वाद में ये जो रर्रा है ये द के ऊपर हो सकता है, स के ऊपर हो सकता है, जो गलत है अपने। आशीर्वाद इस प्रकार लिखते हैं, ये वाह के ऊपर इस प्रकार आता है। तो ये सभी शुद्ध शब्द हैं जो भी आपके ऑप्शन के हिसाब से सही हो जाएगा। वांगमय, इसमें कौन सी संधि है, ये भी पूछा गया था आपने। वाक धनमय हो जाएगा और संधि संधि व्यंजन संधि हो जाएगी इसकी। और एक पूछा गया था एक प्रत्यय का उदाहरण कौन सा नहीं है, ऐसा कुछ क्वेश्चन पूछा गया था और ये चार शब्द दे रखे थे। तो देखिए इनमें जो भी अशुद्ध हो जाएगा अपने वो हो जाएगा अपने, ये मैं चारों शुद्ध लिख के लाया हूं यहाँ पर। वैचारिक, इसमें अपने एक प्रत्यय है, नैसर्गिक, स्वाभाविक, वैदिक, इन चारों में क्या है अपने एक प्रत्यय हैं। तो इनमें से थोड़ा ये अशुद्ध शब्द लिखा हुआ होगा वहां पे, तो वो हो जाएगा अपने सही। अशुद्ध वाक्य पूछा था, उसमें वह सबसे सुंदरतम साड़ी है, ये उसमें दे रखा था, तो ये अशुद्ध हो जाएगा क्योंकि देखिए सबसे भी दे रखा है और सुंदरतम भी दे रखा है, ये दोनों नहीं आएगा, अपने अनावश्यक शब्दों का प्रयोग हुआ है, इसलिए अपने क्या है इसमें सबसे देखिए सुंदरतम का मतलब भी क्या होता है, जो सबसे सुंदर से भी सुंदर, मतलब सबसे सुंदर सबसे भी यूज हो रहा है और तम भी आगे लगा रहा है, तो ये गलत हो जाएगा अपने। वह सबसे सुंदर साड़ी है ये आएगा, या फिर वह सबसे वह सुंदरतम साड़ी है इस प्रकार आएगा, तो ये अपने अशुद्ध था। अगला क्वेश्चन है, राबड़ी कहवे माने दाता दाता से खाओ, यानी कि राबड़ी बोल रही है कि मुझे भी आप पियो मत, दांतों से खाओ। इस लोकोक्ति का अर्थ क्या हो जाएगा? तो देखिए अपने जो कमतर व्यक्ति होते हैं वो भी क्या करते हैं, एक तरह से आदर की अपेक्षा करते हैं, जो एक तरह से एक तरह से कह सकते हैं जिनके पास पैसे कम हैं, वो भी एक तरह से समाज में आदर की अपेक्षा करते हैं, इसका ये अर्थ निकल रहा है, जो भी अपने ऑप्शन के हिसाब से था। तो देखिए, ये 26 क्वेश्चन मेरे हिसाब से ये जो आपने बताए हैं, उसके अनुसार मैंने ये इनका सॉल्यूशन कराया है। इसके अलावा भी कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। और देखिए, इनमें से आपके कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं बीएसटीसी का पेपर आपके कैसा हुआ है, आप कमेंट करके ज़रूर बताना। और इन छह में से आपके कितने क्वेश्चन एकदम नंबर कितने आ जाएँगे आपके, एक तरह से एवरेज नंबर आप अपना ज़रूर बताइए कि कितने नंबर आप ला सकते हैं छः सौ में से, आप ज़रूर बताना। तो इस वीडियो में बस इतना ही। राजस्थान जीके की आंसर की भी आपने नहीं देखी है तो वो भी जाकर आप देख सकते हैं। फटाफट से उसका आप देख लीजिए कितने क्वेश्चन आपके उनमें गलत हैं, सही हैं, आप जाकर देख लीजिए।